कि पति पत्नी के रिश्ते में शक है तो बिगड़ जाता है जीवन का सीन, फिर से बैलेट पेपर लाओ, हटाओ ईवीएम मशीन। और हमारा परिवार है इमरान प्रताप गढ़ी, उम्र में बड़ा है Jitendra mirzapuri क्रांतिकारी कवि, तो जरूर हो सकता है उनका चच्चा, और मैं तो bjp वालों को हरा हरा के बना देना चाहता हूं बच्चा। कि योगी और modi जी के कामों से सब जमीनी स्तर पे त्रस्त हुए, अब तो दिल से याद करने लगे हैं congress और इंडिया गठबंधन सपा के कई कई साल के विकास के परिपाटी पर, और कुछ गद्दारों के कारण हमारे सैनिक मारे गए गलवान के घाटी पर। कहना है, कहना है कि आवाज गूंज उठे गांव शहर, सपा और गठबंधन के तरफ से कहना है, आवाज गूंज उठे गांव शहर गलियारों से, अब डरो मत देश के गद्दारों से। अन्याय के अंधेरे को चीर के न्याय की मशाल जलाएंगे, न्याय का हक मिलने तक लड़ते ही जाएं। मेरे पास है तीन विचारधारा जो पकड़ ले आसमानी फ्रंट, उठने का नाम नहीं लेगी bjp कई बार अपनी क... देखिए मुद्दा है ये विकास का मुद्दा है मेन। ये जो भाजपा का हवा हवाई है, ये समझ लीजिए कि ये जैसे दूध की मलाई है। और एक ऐसा इंडिया गठबंधन का Jitendra mirzapuri कवि शायर जो अपने शब्दों से हरदम करता है bjp को कायर। और मेरे पास है तीन विचारधारा जो पकड़ ले आसमानी फ्रंट, उठने का नाम नहीं लेगी bjp कई बार अपनी कलम से मार दूंगा करंट। और हमारा परिवार है इमरान प्रताप गढ़ी, उम्र में बड़ा है Jitendra mirzapuri क्रांतिकारी कवि, तो जरूर हो सकता है उनका चच्चा, और मैं तो bjp वालों को हरा हरा के बना देना चाहता हूं बच्चा। मैं जो विचारधारा जी रहा हूं, मैं देख रहा हूं कि आज कमल है तो कीचड़ है, आज आदमी सेल्फिश हो गया है, बहुत गड़बड़ी हो रही है, भाई भाई को नहीं समझ पा रहा है, बित्ता हाथ जमीन के लिए कलेजे में छुरा। अब ये कब तक चल, चलता रहेगा कि bjp का कमल कमल चिल्लाने वाले, इसे जो कमल है इसी को हटाना होगा, जो कीचड़ की व्याप्ति दिमाग में कर दिया है, ये कीचड़ की व्याप्ति दिमाग में कर दिया है, बहुत बड़ी बात है। आदमी कैसे जिएगा, सेल्फिश हो गया है कि bjp का कमल कमल चिल्लाने वाले कीचड़ से निकले फिर कीचड़ में मिल जाएंगे। अरे कितना भी भ्रष्टाचारी हो, भाजपा साबुन से नहा ले, सारे पाप धुल जाएंगे। योगी बाबा क्या एक शायर से बात करें कि योगी और modi जी के कामों से सब जमीनी स्तर पे त्रस्त हुए, अब तो दिल से याद करने लगे हैं congress और इंडिया गठबंधन सपा के कई कई साल के विकास के परिपाटी पर, और कुछ गद्दारों के कारण हमारे सैनिक मारे गए गलवान के घाटी पर। रब करे मैं भी चौकीदार जैसे इतने गद्दार ना हो, उत्तर प्रदेश और इस देश के माटी पर, रोज बोली से गोली मार रहे भारत माँ के छाती पर। और विकास का मुद्दा रहेगा अखिलेश यादव साहब का। मुझे सुने हैं नरेश उत्तम साहब भाव दिए हैं और जितने हैं, और कमल का कीचड़ तो वहीं ख़त्म हो गया। मुझे आदरणीय कमलनाथ जी बहुत मानते हैं, लेकिन समझना होगा नेतृत्व को, congress को भी समझना होगा। मैं देख रहा हूँ, मैं जो देख रहा हूँ ज़मीनी स्तर पे, मुझे कोई अपना नहीं, मुझे कोई राज्यसभा मेंबर की नहीं ज़रूरत है और न मुझे कोई लोभ है। Jitendra mirzapuri को चाहत का चैम्बर बना के यूज किया जाए, और हो रहा है, लोग सुन रहे हैं। मैं न्याय यात्रा में था, मुझे तकल्लुफ है कि राहुल जी एकदम सामने थे, मेरे को सुनना चाहते हैं, लेकिन ये कीचड़, मैं किसी को दोष नहीं देता, ये कीचड़ दिमाग में आके ये बड़ा वो छोटा, ये क्या है, ये बंद करना होगा। और भाजपा जाए, मैं तो चाहूँगा कि भाजपा जाए, कि कहना है, कहना है कि आवाज गूंज उठे गांव शहर, सपा और गठबंधन के तरफ से कहना है, आवाज गूंज उठे गांव शहर गलियारों से, अब डरो मत देश के गद्दारों से, अन्याय के अंधेरे को चीर के न्याय की मशाल जलाएंगे, न्याय का हक मिलने तक लड़ते ही जाएंगे। और विकास पढ़ना है कि अपने कामों से जन जन के होठों पे विकास की बात बनूंगा। अखिलेश साहब का कहना है, और इंडिया गठबंधन का कहना है, और नौजवानों के नेता जो अखिलेश जी हैं कि सपा पार्टी में रह के, गठबंधन में रह के जितेंद्र मिर्जापुरी कभी क्रांतिकारी कभी जगाए ऐसा यूथ, और देखते ही देखते भाग जाए भाजपा का कमल रूपी भूत। अपने कामों से जन जन के होठों पे विकास की बात बनूंगा, मैं तो आसमान का नहीं सदा जनता के अरमानों का चांद रहूंगा, जन जन के लिए सूरज की तेज धूप सहूंगा। अरे वादा है मैं तो हमेशा चंद्रमा की तरह शीतल रहूंगा, और इंडिया गठबंधन करके रहेगा। और अगर इस इलेक्शन में बेईमानी नहीं है, ईवीएम की बेईमानी नहीं है, तो कोई शक्ति नहीं रोक सकती है जीतने के लिए इस इंडिया गठबंधन को। और कहना है चार पंक्ति फिर जितेंद्र मिर्जापुरी क्रांतिकारी कवि का, इंडिया गठबंधन के जितने हैं विपक्ष में लोग, खासतौर में मुझे congress ज़्यादा समझी है, नरेश उत्तम साहब पिछले विधानसभा में मुझे बहुत काम कराए थे, पश्चिमी उत्तर प्रदेश गया था, पिछले दस साल से लगाव है और काफ़ी वहाँ सीटें निकली थी, लेकिन अब कहना है कि मुझे ढंग से वापर लिया जाए इंडिया गठबंधन में, और मुझे कोई, कोई लोभ नहीं है, मुझे कुछ नहीं चाहिए। मैं जो तीन विचारधारा व्याप्त किया हूँ वो विचारधारा आगे आए। मैं मन की बात के खिलाफ विचारधारा है मेरे पास, जहाँ सबका साथ सबका विकास, देश परिवार हो, ऐसी विचारधारा मैं जी रहा हूँ। देश परिवार हो, अब वो मैं ओपन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मोदी जी यहाँ आठ बजे बोलते हैं तो बारह बजे क्या गजब हो जाएगा। मैं जो विचारधारा फिल्म की तरह जी रहा हूँ तो मैं ओपन नहीं कर रहा हूँ, मैं विचारधारा पे काम कर रहा हूँ। और रहा बेईमानी, ये बेईमानी भी कर नहीं पाएंगे। ये जितेंद्र कभी उभरते ही दिल्ली जंतर मंतर पे जन सैलाब लेके चढ़ जाएगा। देखता हूँ जन सैलाब लेके चढ़ जाएगा, वो मौका तो अभी नहीं है चुनावी, लेकिन वो भी दिखा दूंगा। जन सैलाब लेके चढ़ जाएगा, ईवीएम भी हटाना पड़ेगा, ईवीएम भी हटाना पड़, कर, पड़ेगा, क्योंकि आ, आ, अगर पति पत्नी के रिश्ते में शक है तो बिगड़, बिगड़ जाता है जीवन का सीन। पति पत्नी के रिश्ते में शक है तो बिगड़ जाता है जीवन का सीन। और मोदी जी, मोदी जी बैलेट पेपर लाओ, बहुत लोग चिल्ला रहे हैं, बोल रहे हैं, सच बोल रहा है, ये सच है कि पति पत्नी के रिश्ते में है जहाँ जीवन का सीन बिगड़ जाता है, तो विपक्ष परिवार जीवन का सीन है कि पति पत्नी के रिश्ते में शक है तो बिगड़ जाता है जीवन का सीन। फिर से बैलेट पेपर लाओ, हटाओ ईवीएम मशीन, फिर से बैलेट पेपर लाओ, हटाओ ईवीएम मशीन। और कहना है राहुल जी से और हाँ, आदरणीय अखिलेश जी तो बहुत सुलझे हुए हैं, उसमें नहीं, आपकी पार्टी में ज़्यादा काम किया हुआ। आपसे कहना है कि मुझे क्रांतिकारी कवि के रूप में काम करने के लिए, काम करने के लिए आप हाथ के पंजे से उड़ा दीजिए मेरी तरफ कुछ चाहत की धूल, और कसम खाता हूं क्रांतिकारी कलम की, वक्त आएगा उड़ा डालूंगा कमल का फूल। कि अमर छाप कुछ इस तरह से इंडिया गठबंधन जीते दुआएं हैं, सब लोग दिल से साथ दें। चार पंक्ति कहना है कि अमर छाप कुछ इस तरह से ऐसे हम छोड़ेंगे, अहंकारी हथियारों को सदा प्यार से तोड़ेंगे। ये रूप रंग मिट जाए तो क्या, अंग अंग कट जाए तो क्या, जनता के दिलों से जुड़ा इंडिया गठबंधन का, अखिलेश नेताजी का, राहुल जी का हर अरमान है, और हमारे मन के हर कोने में सारा हिंदुस्तान है।